हेलो फ्रेंड्स तो आज की रेसिपी है amla candy की। ये ठंड के मौसम में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो चलिए आज हम बनाते हैं amla candy. Welcome to my YouTube channel cooking with simmo. Amla candy बनाने के लिए हम पहले यहाँ पे कुछ amla लिए हैं, जिसे हम पानी में बॉईल करेंगे। बॉईल करने में करीबन आपको 8 से 10 मिनट टाइम लगेगा। तो ये देखिए, अगर आपका amla इस स्टेज पे आ जाए तो आप इसे एक बार चाकू या फिर किसी भी चीज़ से प्रेस करके चेक कर लेना कि amla आपका कुक हुआ है या नहीं। amla आपको सॉफ्ट हो जाना चाहिए कि आप आराम से इसे कट कर सको। तो ये देखिए, amla बॉईल हो गया। अब हम इसे ठंडे पानी से धो लिए हैं एक बार। तो अब हम इसके बीज को अलग कर देंगे और इसे छोटे छोटे पार्ट में कट कर लेंगे। ये देखिए, हम छोटे छोटे पीस में amla को कट कर लिए हैं। तो अब हम लेंगे एक मिक्सर जार और इसमें हम सारे बॉईल के आंवले को डाल देंगे। साथ में ही डालेंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा। ठंड के मौसम में अदरक खाना भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो इसका एक फाइन सा पेस्ट रेडी करेंगे। अब लेंगे एक कढ़ाई जिसमें हम ये amla का पेस्ट जो बनाए थे ना, वो amla का पेस्ट इसमें डाल देंगे। ध्यान रहे कि हम यहाँ पे ना ऑयल यूज़ किए हैं ना घी यूज़ किए, बस ऐसे ही amla का पेस्ट को हम कढ़ाई में डाल दिए हैं। फ्लेम को हाई रखिएगा और इसे पाँच से सात मिनट के लिए भूनिएगा। इतना इसे भूनना है कि इसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो सूख जाए। तो देखिए amla का धीरे धीरे जो है ना पानी सूखने लगा है। ठंड के मौसम में ना amla candy हमेशा खाना चाहिए। मैं तो अपने घरों में हर बार ठंड के मौसम में amla candy बनाती हूँ। amla तो बहुत यूज़फुल होता है, खास करके ये आँखों के लिए बहुत ज़्यादा असरदार माना गया है। अगर आप amla ऐसे नहीं खा सकते तो amla candy बनाकर ज़रूर खाइएगा। तो ये देखिए amla का पानी बिल्कुल अच्छे तरीके से सूख चुका है और ये पेस्ट जो है ना हल्का थिक होने लगा है। तो अब हम इसमें डाल देंगे Jaggery. जी हाँ दोस्तों, गुड़ डालेंगे क्योंकि गुड़ ठंड के मौसम में बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। कहा जाता है कि गुड़ खाने से थकावट दूर होती है, तो मैं यहाँ गुड़ यूज़ की हूँ। फ्लेम को लो कर दीजिएगा और गुड़ को अच्छे से मेल्ट होने दीजिए। ध्यान रहे कि यहाँ पे आप कंटिन्यू इसे चलाइएगा, अदरवाइज आपका गुड़ जो है ना नीचे सटने लगता है। गुड़ जब अच्छे से मेल्ट हो जाए तो अब फ्लेम को हाई कर दीजिएगा और तब तक इसे पकाइएगा जब तक ये थिक पेस्ट ना रेडी हो जाए। तो ये देखिए गुड़ जो है हल्का थिक होने लगा। तो इस स्टेज में हम डालेंगे एक चम्मच काला नमक, वन थर्ड चम्मच हम डालेंगे Red kashmiri mirch powder, आधा चम्मच डालेंगे हम chaat masala और थोड़ा सा डालेंगे भुना हुआ जीरा पाउडर। इन सबको साइड साइड से मिक्स कीजिए और तब तक इसे भूनते रहिए जब तक ये कढ़ाई से साइड साइड से छोड़ने ना लगे और ये इकट्ठा एक जगह हो जाए। तो देखिए अभी नहीं हुआ है, तो अभी हम इसे और भी पकाएंगे।
तो अब आप इस स्टेज पे देखिए कि ये अच्छे से ये हो गया है और ये साइड साइड से कढ़ाई भी छोड़ने लगा और कितना अच्छा थिकनेस आया है इसमें। तो बस इसी स्टेज पर हमें फ्लेम को ऑफ करना है। फ्लेम को ऑफ करने के बाद अब हम इसे ठंडा होने के लिए 10 मिनट के लिए रेस्ट पे रखेंगे। तो ये देखिए 10 मिनट बाद ये अच्छा से ठंडा हो गया और ये थोड़ा जम भी गया है। तो अब हाथों में ऑयल लगाएंगे। ऑयल लगाने के बाद इसके छोटे-छोटे गोली बनाएंगे। हाथ में ऑयल ज़रूर लगाना, अदरवाइज़ आपके हाथ में ही चिपकने लगेगा। तो ये एकदम परफेक्ट गोली बनकर रेडी हुआ है। इसी तरह से बाकी सारे मिक्सचर से भी हम गोली बनाकर रेडी कर लिए हैं। अब लेंगे एक मिक्सचर जार जिसमें हम डालेंगे चार बड़ा चम्मच शुगर, एक पिंच उतना हींग लेंगे, आधा चम्मच डालेंगे काला नमक और आधा चम्मच डालेंगे chaat masala. इन सबको डालने के बाद हम एक बार मिक्सचर में ग्राइंड कर लेते हैं। इसका फाइन सा पाउडर रेडी करेंगे। तो ये देखिए एकदम इसका फाइन पाउडर रेडी हो गया है। तो अब हम इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो ये देखिए जो हम गोली बनाकर रेडी किए थे, अब हम इस गोली को शुगर पाउडर से कोटिंग करेंगे। कोटिंग करने से ये होगा ना कि मतलब हल्का खट्टा मीठा टेस्ट आएगा इसका। तो ये लीजिए आपका amla candy जो है रेडी है, खट्टी मीठी amla candy जो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है और ये आपको सर्दियों में बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। Thank you for watching this video. Please like and subscribe my channel. Thank you.